हिटलर अपने प्लान और मिलेटरी को लेकर काफी कॉन्फिडेंट था क्योंकि जर्मनी, फ्रांस, ग्रेट ब्रिटन जैसे पावर को हराते हुए पूरे योग को जीतता जा रहा था हिटलर को मूग की तब खानी बड़ी जब उसने USSR पर हामला किया जर्मनी वार सुरू कर चुका था इस कारण उसकी सारी मिलेटरी और इंड़स्ट्री जारी वार के लिए वैपन्स बनाने में लगी थी अमेरिका में न्यूकलियर बम बनाने के प्रोजेक्ट पर 6,000 से ज़्यादा साइन्टिस्ट और 1,000,000 से ज़्यादा लोगों की टीम थी लेकिन वहीं जर्मनी के पास इतने बड़े साइन्टिस्ट ये टीम का अभाव था